हलो, विल्केम एवरीवन, सो लास्ट लेक्चर में हमने सब्सक्रिप्चन का कंसेप्ट पढ़ा और उसके रिलेडेट एक कोशन किया और अब हम करने वाले एक और एक कोशन जिससे हमारा वो सब्सक्रिप्चन वाला जो पार्ट है वो कन्फर्म हो जाए, ओके इसे खुद आइंसर करने की कोशिश कीजिए मैं आपको कुछ पूछ रहा हूँ, तो आप अपने मन में ही वो चीज़े सोच सकते हो, ताकि आपको confidence आता रहे, ओके यहाँ पर देखे, कुश्चन में आपको receipt and payment दिया हुआ है, for the year ended 31st March 2018 2018, subscription में आपको 16-17 का पैसा मिला है 2000 रुपए, यानि कि last year का outstanding है यह, बड़बर है, because last year का पैसा अभी मिला है, that means कि यह पैसा last year outstanding था, और last year के outstanding को आप क्या करते हो minus, बड़बर है यह आपका 17-18 का पैसा है current year का, 18-19 that is next year का पैसा, तो यह आपका current year के लिए pre-received income होगा बड़बर है, और total amount मिला है आपको 66-500, फिर adjustment में आपको का, subscription outstanding for the year 17-18 right, कितना है, 6000 रुपए 17-18 मतलब हमारा current year, current year का outstanding कितना है, 6000 रुपए, तो आपको पता है current year का outstanding को आप क्या करोगे, plus करते हो, और current year का है तो इसके लिए 2 effects पास करने होगे, तो इसी तरीके से इसका भी आपको 2 effects देना है, विकोज यह current year का pre-received है, और यह current year का outstanding है, तो इन दोनों के 2-2 effects आएंगे, ओके, फिर आपको बोला है, during previous year subscription received in advance for 17-18, मतलब है 17-18 जो हमारा अभी का साल है, उसका आप advance पिछले साल मिला था, that is pre-received income, यह last year का है, यह क्या है आपका, last year का pre-received कितना है, 2000, और normally आप current year का pre-received क्या करते हो minus, और last year का pre-received आप क्या करने वाले हो, प्लस करने वाले हो, right, ठीक है, उसके बात क्या कह रहे है, outstanding subscription for 16-17, last year का 16-17 का subscription है, वो कितना है, 2500, अब इसके उपर मैं बात करूँगा, थोड़ा सा last में, right, पहले हम लोग बाकी चीज़े कर लेते हैं, अब यहाँ पर देखे, तो जिस तरीके से मैं आपको बताया, सबसे पहले हम लोग income and expenditure बनाएंगा, और balance sheet, यह मेरे income and expenditure के सारे heading और format, और यहाँ पर balance sheet का, तो सबसे पहले जैसे कि मैं आपको कहा हम लोग क्या लेंगे, subscription का amount, कौन सा amount आएगा, सोचिए दिमाग में, वो आपका होगा, 66,500, right, जो outer column में figure है, subscription का, वो आपको हमेशा ले लेना है, इसके बद सबसे पहले मैंने आपको कहा से शुरू करने कहा था, आपके receipt and payment में से, आपको क्या करना है, कि आपके total amount में से, जो अभी के साल नहीं है, उनको अटा देना है, यह पहले तो 16,17 यह अभी का नहीं है, यह लास्ट यहर का है, तो लास्ट यहर का पैसा अभी मिला है, यह लास्ट यहर का outstanding है, और लास्ट यहर का outstanding आप माइनस करेंगे, तो outstanding subscription for 16,17, कितना है, 2000 रुपए मिले हमें, right, 2000 रुपए, यहाँ पे लिखाए sir, 16,17 outstanding subscription, वो अलग बात है, अभी के year में, अभी का जो आपका पैसा है, इसके अंदर लास्ट यहर का कितना है, आप वो माइनस किजिए, okay, फिर 18,19 यानि कि आपका next year का income, प्री रिसुड है, अभी मिल गया है आपको, right, so यह भी माइनस करते हम लोग, right, let's प्री रिसुड करके, यह current year के लिए प्री रिसुड रहेगा, कितना, 4500, और यह current year का प्री रिसुड है, तो उसका आप second effect liability में show करेंगे, right, प्री रिसुड करके 4500, अब इसके बाद, हमारा next काम है, यह हो गया, अब हम लोग आ जाते हैं adjustment पर, पहले तो हम लोग इनको add, minus करने मोला है, तो less करके, निकाल लेते, total क्या आएगा, 66500 में से 2000, और 4500 में minus करता हूँ, तो आ जाता है 60,000, यह same आना चाहिए यहाँ पर, in case अगर आपने कोई calculation mistake की है, होटी सी, तो आपको यह amount check कर लेना है, खाली की, same आ रहा है, तो ठीक है, वरना आप देख सकते हो, कुछ mistake हुआ है तो, ओके, अब इसके बाद आपको क्या करना है, next adjustment बोला है, subscription outstanding for 1718, यानि कि current year के लिए, आपका outstanding कितना है 6000, so current year का outstanding क्या करते हो, आप प्लस करते हो, right, 6000, ok, इसके बाद इसका second effect आप show करोगे आपर, balance sheet में, asset में, क्योंकि यह पैसा आने वाला है, right, तो 1718 का जो है, आपका, वो क्या है, आपका 6000, मैंने gap क्यों रखा है, because और आपको बीच का 1617 का, अभी भी कुछ बचा है, वो लेना है, बरबर, ठीक है, इसके बाद आपको subscription, previous year में मिल गया था, कौनसे year का, 1718 का, मतलब current year का पैसा, last year में मिल गया है, तो यह pre-received income है, but last year का है, so normally आप pre-received minus करते हो, बट यह क्योंकि last year का है, तो इसलिए आप इसे क्या करोगे, plus करोगे, और यह last year का है, हम आगे बात करते हैं, about this, यहाँ पर outstanding subscription, last year का कितना बोला है, 1617 का 2500, अब उसमें से 2000 आ गया है, तो बचा कितना 500, तो आप यह पर क्या लिखेंगे 500, तो जिस तरीके से last sum में किया था हमने, last year में आपको 1617 का outstanding balance sheet में दिया था, बराबर है, बड़ यहाँ पर balance sheet नहीं दिया है, यहाँ पर adjustment में दिया है, तो normally हम लोग यही करते हैं, फटक से 2500 last year का था, बड़ 2000 आ गया है, तो अब पर 500 बचा तो 500 यहाँ पर लिख देते हैं, बड़ यहाँ पर गलत हो जाएगा, क्यों गलत हो जाएगा, क्योंकि बड़ यहाँ पर statement ध्यान से पढ़िये, उन्होंने बोला है, outstanding subscription for 1617 is, is बोला है, is मतलब अभी, 1617 का अभी कितना pending है, 2500 pending है, तो आपको 1617 का अभी कितना दिखाना है, 2500 दिखाना है, ठीक है, और total जो हो है, आपका 8500 यहाँ पर आ जाएगा, और यह इसका जो total आपको add करके है, अब यहाँ पर मैं क्यों ऐसा नहीं कर रहा हूँ, बिकॉस अगर समझी यहाँ पर वास दिया होता, बटलब outstanding subscription 1617 का 2500 था, अगर ऐसा बोला होता वास, तो हम लोग 2000 माइनस करते हैं, और फिर बाद में बचा हुआ 500 यहाँ पर लिखते हैं, बट ease बोला है, मतलब वो present tense की बात कर रहे हैं, कि आज के date में 1617 का 2500 है, इसलिए हमने आपके यह किया, अगर यह आपके वास बोला होता, तो हमने जैसे लास सम में किया था, वैसे ही करते, 2500 में से 2000 माइनस करके, अभी 500 बचाए करके, ठीक है, बट वो यह statement ease की वज़े से खाली यह part क्या हुआ, हमें ऐसा करना पड़ा, clear हुआ आपको यह, तो subscription जो हमने लास्ट लेक्चर में concept पड़ा, उसी के ओपर हमने एक sum भी किया था, और अभी हमने एक और एक sum subscription का किया, ताकि यह आपका part confirm हो जाए, ओके, तो सारे sums जो आगे आएंगे, इसके बाद और एक दो questions ऐसे हैं, जहाँ पर आपको again full fresh questions नहीं है, वापे आपको income and expenditure खाली बनाने बोला होगा, और उसके बाद से full fresh questions हो जाएंगे, वाव